हेलो, sardiyon के मौसम में आप लोग जानते ही हैं कि हमारी बॉडी बहुत सारी बीमारियों का बीमारियों से जूझ जाती है या फिर sardiyon के मौसम में बीमारियों का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ऐसे में जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत रहती है या फिर कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है, उन लोगों को दिक्कत होती है या फिर उन लोगों में ज़्यादा चांसेस होते हैं heart attack के। sardiyon के मौसम में heart attack के चांसेस 30 परसेंट बढ़ जाते हैं, क्योंकि sardiyon के मौसम में हमारा हार्ट, हमारे जो हार्ट होता है उसको प्रॉपरली ब्लड फ्लो नहीं मिल पाता है, जिस क्योंकि हमारी जो ब्लड वेसल होती है sardiyon में ठंड की वजह से वो बहुत ज़्यादा सिकुड़ जाती है, जिसकी वजह से ब्लड फ्लो में रुकावट आती है और sardiyon main high blood pressure के वाले लोगों में heart attack के खतरा बढ़ जाता है। sardiyon के मौसम में हमारा ब्लड बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। sardiyon के मौसम में जब ब्लड गाढ़ा हो जाता है तो उसका प्रॉपर जो है सप्लाई हार्ट हार्ट को नहीं मिल पाती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा दबाव बनाती है और दबाव की वजह से जो हमारा नॉर्मल बीपी होता है वो भी इंक्रीज़ हो जाता है और ब्लड प्रेशर के इंक्रीज़ होने वाले लोगों में heart attack का खतरा बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। ब्लड के गाढ़ा होने से ये जो है प्रॉपरली जो हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है उनमें थक्के जमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से heart attack के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ने लगते हैं। sardiyon के मौसम में जो भी जो हमारा बॉडी का टेम्परेचर होता है वो भी बहुत ज़्यादा लो होता है, जिसकी वजह से लोगों का मानना है या फिर डॉक्टर या जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना होता है कि हमारे हम लोगों को अगर बीपी हाई रहता है या फिर किसी को बीपी हाई रहता है तो उनके सुबह के टाइम में हाई ब्लड प्रेशर की वजह से heart attack के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। हमारे शरीर में टेम्परेचर लो होने की वजह से हमारी बॉडी में बहुत सारे तरीके के बदलाव आते हैं, जिस जैसे कि हार्ट में हमारा चेंजेस आने शुरू हो जाते हैं, ब्लड वेसल्स में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। इसके साथ ही जो हार्मोनल सिस्टम होता है उसमें भी बहुत सारे बदलाव होना शुरू हो जाते हैं। sardiyon के मौसम में जैसे जैसे बॉडी का टेम्परेचर लो होता है या फिर बाहर का टेम्परेचर लो होने लगता है, वैसे वैसे ही हमारी बॉडी अपने टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए एक्स्ट्रा वर्क करती है या फिर एक्स्ट्रा प्रेशर बनाती है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में हाई ब्लड प्रेशर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, जो कि हमारी हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होते हैं। साथ ही ये heart attack के खतरे को बढ़ा देते हैं। तो आजकल sardiyon के मौसम में आप भी अपनी हेल्थ को मेंटेन रखना चाहते हैं या फिर heart attack जैसी प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं तो इन चीज़ों को अवश्य ध्यान में रखें जो मैं आपको बताऊंगी। जैसा कि अगर आप हार्ट आजकल के दिनों में लोगों को हैबिट होती है कि वो सुबह पाँच छः पाँच या छः बजे रोज़ वॉक पे जाते हैं, लेकिन सुबह सुबह मॉर्निंग वॉक पे जाना heart attack के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। तो विंटर के मौसम में आप लोग सौ पाँच छः बजे की बजाय आठ या नौ बजे मॉर्निंग वॉक पे जाएँ, जो कि आपके heart attack के खतरे को कम कर देता है। इसके साथ ही sardiyon के टाइम में आप अपने खाने में नमक का सेवन कम करें, क्योंकि नमक जो होता है वो हमारे ब्लड प्रेशर को इंक्रीज़ करता है। अगर हमारा ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होता है तो उससे भी heart attack के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके साथ ही आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टाइम धूप में बिताएं, क्योंकि जो हमारी ब्लड वेसल्स कॉन्स्ट्रिक्ट हो गई होती है वो धूप में जाने से आपकी जो है नॉर्मल हो जाएगी। और साथ ही आप लोगों को sardiyon के मौसम में एक्सरसाइज रेगुलरली करनी है और वॉक भी करनी है। ये ना सिर्फ आपकी बॉडी को हेल्दी बनाती है बल्कि आपकी बॉडी को वार्म भी रखती है। और sardiyon में अपनी डाइट को मेंटेन करें। जैसे जैसे सर्दियाँ आती हैं लोगों में तला भुना या फिर स्पाइसी या फिर जो ऑयली चीज़ें होती हैं उनके खाने की क्रेविंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, जो कि हमारे कोलेस्ट्रॉल के लेवल को इंक्रीज़ करती है। जब हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है तो हमारी ब्लड वेसल्स में जो ब्लड होता है उसकी सप्लाई प्रॉपरली हार्ट को नहीं मिल पाती है, जो कि हमारे दिल की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है, साथ ही heart attack को इंक्रीज़ करने वाली चीज़ है। तो sardiyon के मौसम में स्पेशली इन चीज़ों का इन चीज़ों को अवॉइड करें ताकि आपकी अपनी हेल्थ भी ठीक रहे और आपकी जो हार्ट की हेल्थ है वो भी मेंटेन रहे। और इसके साथ ही जिन लोगों का बीपी इंक्रीज़ होता है वो अपने डाइट में चेंज ज़रूर करें और खाने में सोडियम यानी नमक का बहुत ही कम इस्तेमाल करें ताकि आप इन सब चीज़ों से बच सकें। तो ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट करना ना भूलें। Thank you.